हेलो बच्चों, मैं पवन भमोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूँ। आज हम CHEMISTRY का जैव अणु चैप्टर नंबर जो 10 है वो पढ़ेंगे, जिसमें से 5 नंबर के ऑब्जेक्टिव आएंगे। तो एक इम्पोर्टेंट चैप्टर है ऑब्जेक्टिव की दृष्टि से, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा वेटेज है। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क्वेश्चन लेते हैं हम। ग्लूकोज के ऑक्सीकरण में एटीपी के खालिस्तान अणु उत्पन्न होते हैं। In oxidation of glucose ATP molecules are produced. ये एक्चुअल में बायो का क्वेश्चन है। अगर हम ग्लूकोज के एक मॉलिक्यूल को ब्रेक करते हैं तो उससे कितने एटीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के मॉलिक्यूल जनरेट होते हैं? तो इसका एग्जैक्ट आंसर जो है वो होगा 36 मॉलिक्यूल जनरेट होंगे, 36 अणु जो है वो हमको प्राप्त होते हैं एटीपी के। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम, क्वेश्चन नंबर 2, जीवों में जटिल अणुओं का टूटना क्या कहलाता है? The breakdown of complex molecule in organism is called. तो इसको हम बोलते हैं चयापचय या फिर मेटाबॉलिज्म। तो मेटाबॉलिज्म या फिर चयापचय कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, हाइपरग्लाइसीमिया में रक्त में किसकी मात्रा बढ़ जाती है? देखो दो तरह से ग्लूकोज लेवल की बात की जाती है, या तो ग्लूकोज का लेवल ब्लड में इंक्रीज हो जाता है या ग्लूकोज का लेवल ब्लड में डिक्रीज हो जाता है बेटा। तो अगर इंक्रीज होता है तो हाइपरग्लाइसीमिया और डिक्रीज हो जाता है तो हाइपोग्लाइसीमिया। तो यहाँ बोल रहे हैं किसका अमाउंट बढ़ेगा या घटेगा, तो सुक्रोज या ग्लूकोज की, ये सुक्रोज या शर्करा बोलते हैं हम उसको, और कौन सी शर्करा होती है वो होता है ग्लूकोज। तो ग्लूकोज जो है उसका अमाउंट इंक्रीज हो जाता है हाइपरग्लाइसीमिया। तो यहाँ पर आएगा ग्लूकोज, उत्तर होगा हमारा। तो ग्लूकोज जो है उसकी मात्रा क्या हो जाती है, रक्त में बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन है विकृतीकरण। ये एक मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, ये 2023 में छप सकता है क्वेश्चन। क्या है ये क्वेश्चन कि विकृतीकरण प्रोटीन की कौन सी संरचना को प्रभावित नहीं करता? Denaturation of protein does not affect the dash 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 structure. Answer होगा प्राइमरी स्ट्रक्चर। जो प्राइमरी स्ट्रक्चर होती है वो पेप्टाइड बॉन्ड के कारण होती है और पेप्टाइड बॉन्ड जो है वो डीनेचरिंग से इफेक्टेड नहीं होता। प्राथमिक संरचना जो है वो प्रभावित नहीं होगी विकृतीकरण से। द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थ संरचनाएं प्रभावित होती है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रोटीन किसका बहुलक है बेटा? तो protein is a polymer of amino acid. Amino acid का बहुलक होता है, अमीनो अम्ल का बहुलक होता है प्रोटीन। तो याद रखेंगे एमिनो अम्ल जो है वो प्रोटीन की एकलक इकाई है। Monomer unit of protein is amino acid. Next question लेते हैं हम। प्रोटीन की मौलिक इकाई, ये भी वही क्वेश्चन है, प्रोटीन की मौलिक इकाई क्या है? तो प्रोटीन की मौलिक इकाई अभी बताया मैंने, the fundamental unit of protein is amino acid. तो एमिनो एसिड जो होता है वो प्रोटीन का फंडामेंटल यूनिट होती है, <coughs> मौलिक इकाई होती है, एमिनो अम्ल। याद रखेंगे, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, आएगा। नेक्स्ट है, डीएनए में क्या नहीं पाया जाता? In DNA dash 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 is not found. ये बात कर रहा है नाइट्रोजन बेस की। कौन सा नाइट्रोजन बेस जो है वो डीएनए में नहीं पाया जाता? नाइट्रोजन युक्त क्षार कौन सा है जो डीएनए में नहीं पाया जाता? तो आपने पढ़ा होगा कि डीएनए में जहां थाइमिन पाया जाता है वहां पर यूरेसिल नहीं पाया जाता। तो यहां आंसर होगा यूरेसिल। यूरेसिल जो है वो डीएनए में एब्सेंट होता है, याद रखेंगे uracil, uracil U R E आएगा, ये जो होता है ये डीएनए में एब्सेंट होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डीएनए आरएनए का ये क्वेश्चन आएगा बेटा, आईएमपी है, पढ़ लीजिए अच्छे से। हीमोग्लोबिन आयरन का कौन सा यौगिक है? खालिस्तान यौगिक है। Haemoglobin is a dash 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 compound of iron. Haemoglobin जो है आयरन का एक संकुल यौगिक होता है। कौन सा यौगिक होता है? संकुल यौगिक होता है। Haemoglobin is a complex compound of iron, तो ये कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होता है आयरन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंतु और पौधों से प्राप्त तेल और वसा क्या कहलाते? Oil and fats obtained from animal and plants are called what? इनको हम लिपिड बोलते हैं बेटा, लिपिड। जो भी हमको ऑयल्स, फैट्स, एनिमल और प्लांट से ऑब्टेन होते हैं, दे आर कॉल्ड लिपिड्स। जो भी तेल और वसा हमको पौधे और जंतुओं से मिलते हैं उन्हें लिपिड कहा जाता है। तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आपको पता है घेंगा रोग होता है, हिंदी में घेंगा कहा जाता है और इंग्लिश में इसे गाइटर कहा जाता है। घेंगा या गाइटर भी लिखा जाता है, तो याद रखेंगे गाइटर नाम का रोग होता है आयोडीन की डेफिशिएंसी से। थायरॉक्सिन ग्लैंड जो है वो बड़ी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए, answer in one word or sentence. पहला क्वेश्चन लेते हैं हम, एमिनो अम्ल का आपस में कौन सा बंध जोड़ता है? Which bond contact connected amino acid. तो आपने पढ़ा है एमिनो एसिड क्या होता है बेटा? एमिनो एसिड इस टाइप की यूनिट होती है, N H two C H two C O H.
और फिर से N H two C H two C O H ये एमिनो एसिड की दो यूनिट है, first amino acid, second amino acid. यहाँ पर ओ OH और एच, ये बॉन्ड वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से बाहर हो जाता है और ये सी ओ मतलब कार्बन नाइट्रोजन से बॉन्डिंग करता है। ये जो बॉन्ड फॉर्म होता है इसको बोलते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। तो यहाँ पर आंसर होगा कि एमिनो एसिड जो है वो किस बॉन्ड से कनेक्टेड होते हैं, कौन से बॉन्ड से कनेक्टेड है, तो आंसर होगा पेप्टाइड बॉन्ड। कौन सा ऐसा बंध है जिससे एमिनो एसिड की इकाइयां जुड़ी होती है, तो वो होता है पेप्टाइड बॉन्ड। इसी कारण प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पॉलीपेप्टाइड। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, मनुष्य के शरीर के द्वारा कितने एमिनो एसिड संश्लेषित होते हैं? How many amino acids are synthesized by human body. तो हमारी बॉडी में टोटल 20 एमिनो एसिड रिक्वायर्ड होते हैं, जिनमें से 10 जो है वो बॉडी में सिंथेसाइज होते हैं और 10 नहीं होते। तो इसका आंसर होगा 10 जो है वो बॉडी में सिंथेसिस होते हैं, संश्लेषित होते हैं। 10 नहीं होते और 10 होते हैं। जो नहीं होते उनको इसेंशियल कहा जाता है और नॉन इसेंशियल, आवश्यक और अनावश्यक। आवश्यक जिनका शरीर में निर्माण नहीं होता उनको हमको फूड के फॉर्म में इंटेक करना होता है, ग्रहण करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरएनए अणु में थाइमिन के स्थान पर कौन सा पिरिडीन होता है? आरएनए में अभी बताया मैंने कि थाइमिन जो है वो डीएनए में होता है और इसके प्लेस पर आरएनए में होता है यूरेसिल। तो यूरेसिल होता है, याद रखेंगे यूरेसिल आरएनए में पाया जाता है, जबकि डीएनए में क्या पाया जाता है? थाइमिन। एक मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन ही और बेटा ये छपेगा एग्जाम में, आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन लेते हैं अगला, ग्लूकोज के पायरिनोज वलय होता है, ग्लूकोज जो है इसमें पायरिनोज होता है, जबकि फ्रक्टोज में कौन सा वलय होता है? तो फ्यूरेनोज होता है, फ्यूरेनोज रिंग होती है। ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इतना नहीं है फिर भी आता है, आ सकता है कि ग्लूकोज में पायरोनोज रिंग होती है तो उसके प्लेस पर फ्रक्टोज में कौन सा होता है, तो फ्यूरेनोज रिंग होती है। नेक्स्ट है, पॉलीसेकेराइड में मोनोसेकेराइड की इकाइयां आपस में एक दूसरे से किस बंध से जुड़ी रहती है? By which bond are the units of monosaccharide in polysaccharides connected to each other? किससे कनेक्टेड होती है? तो अगर आपने पढ़ा हो ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, ग्लाइकोसाइडिक एक बॉन्ड होता है और इस बॉन्ड के द्वारा मोनोसेकेराइड इकाइयां ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, इस बॉन्ड के द्वारा मोनोसेकेराइड इकाइयां आपस में कनेक्टेड होती है। तो याद रखेंगे ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। तो ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड जो होता है उसके थ्रू मोनोसेकेराइड इकाइयां कनेक्टेड होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन ही है भी, हमारा जो चैप्टर है बायोमोलिक्यूल उसका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सा प्रोटीन ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है? तो आपको पता होगा फाइब्रिनोजन एक प्रोटीन है जो ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है। यहीं पर अगर विटामिन आता तो तब हमारा आंसर होता विटामिन के, लेकिन अभी हमको पूछा है प्रोटीन, तो प्रोटीन में हम लिखेंगे फाइब्रिनोजन। फाइब्रिनोजन एक प्रोटीन है जो क्या करता है, ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है हमारी। तो याद रखेंगे फाइब्रोनोजन, फाइब्रिनोजन मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन ये, रक्त का थक्का बनाने में मदद करने वाला प्रोटीन फाइब्रिनोजन। और अगर यहीं पर विटामिन आता आंसर होता विटामिन के। बाल ऊन रेशम में उपस्थित प्रोटीन का नाम, name of the protein present in hair wool silk, तो ये होता है केरोटीन। केरोटीन नाम का एक प्रोटीन होता है जो हमारे सींग बाल, हमारे मतलब <clears throat> हमारे बालों में और बाल का ही जो फॉर्म होता है वो सींग होता है, उनमें पाया जाता है। और ये केरोटीन होता है। तो जो एनिमल है बाकी उनमें ये बाल जो है वो सींग में रूपांतरित हो गया है, ट्रांसफर हो गया है, तो उनमें भी केरोटीन होता है और केरोटीन में के आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है हमारा मैच द कॉलम, सही जोड़ी जमाइए। तो हमको सही मैच करना है। ग्लूकोज, तो ग्लूकोज अगर हम देखें पेप्टाइड बॉन्ड नहीं होता, मोनोसेकेराइड हो सकता है, ग्लूकोज मोनोसेकेराइड हो, लेकिन हमको बेस्ट सिलेक्ट करना है। तो मेरे हिसाब से ग्लूकोज जो है उसका ये फार्मूला है C six H twelve O six. तो अभी ग्लूकोज का आना चाहिए C six H twelve O six, तो ये फर्स्ट नंबर पर आएगा। एमिनो एसिड जो है, एमिनो एसिड वो एक टाइप से प्रोटीन की मोनोमर यूनिट है, प्रोटीन की एकलक इकाई है और उनमें जो बॉन्ड होता है वो पेप्टाइड बॉन्ड होता है। तो यहाँ एमिनो एसिड जो है उसमें पेप्टाइड बॉन्ड होगा। थर्ड है कार्बोहाइड्रेट, तो कार्बोहाइड्रेट का एग्जाम्पल है मोनोसेकेराइड। नेक्स्ट है रक्त का थक्का, तो रक्त का थक्का जमाने वाला अभी प्रोटीन हमने पढ़ा फाइब्रिनोजन होता है, ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करने वाला जो हमारा प्रोटीन होता है वो फाइब्रिनोजन होता है। नेक्स्ट है फ्रक्टोज, अभी देखा फ्यूरेनोज रिंग होता है इसमें।
और लास्ट है लॉस ऑफ हेयर्स, बालों का झड़ना कौन सा विटामिन कंट्रोल करता है? बायोटीन नाम का एक विटामिन होता है जो बालों के फॉल को, लॉस को कंट्रोल करता है। तो ग्लूकोज है C six H twelve O six, amino acid में peptide bond, amino acid peptide bond form करते हैं। कार्बोहाइड्रेट जो है वो उसका एग्जाम्पल है मोनोसेकेराइड, और मोनोसेकेराइड का एग्जाम्पल है C six H twelve O six, मतलब ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज। रक्त का थक्का ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है फाइब्रिनोजन नाम का प्रोटीन। फ्रक्टोज जो है वो फ्यूरेनस रिंग पाया जाता है, और ये हेयर लॉस, हेयर का लॉस जो है वो बायोटिन जो विटामिन है उसके थ्रू कंट्रोल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं। क्वेश्चन है सही विकल्प चुनकर लिखिए, choose the correct option and write. चलिए पहला, कौन सा प्रोटीन रक्त अभिगमन में हेल्प करता है? Which protein is in the blood stream which help रक्त प्रवाह, ब्लड स्ट्रीम, तो ब्लड स्ट्रीम में हेल्प करता है, तो कौन सा प्रोटीन है? एक्चुअली ये जो प्रोटीन होता है ये ब्लड में पाया जाता है और ये ऑक्सीजन सप्लाई करता है, ऑक्सीजन का क्या करता है, ट्रांसफर करता है, और वो होता है हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन वो प्रोटीन है जो ब्लड स्ट्रीम में, रक्त प्रवाह में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट का संचयन किस रूप में होता है? Carbohydrate are stored in the human body in the form of glycogen. Glycogen के फॉर्म में, ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट का क्या होता है? स्टोरेज होता है, संग्रहण होता है। तो याद रखेंगे ये भी। शर्करा के ताजे विलयन का प्रकाशीय ध्रुवण के बाद कुछ समय पश्चात परिवर्तन हो जाता है, उस घटना को क्या कहते हैं? ये क्वेश्चन है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्या बोलते हैं, तो इसको इन्वर्जन बोलते हैं। तो बाद में <clears throat> इसको याद करने की ज़रूरत भी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेंगे, क्वेश्चन नंबर चार, इतना डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट हो सकता है ये, डायसेकेराइड का फार्मूला क्या है? तो फार्मूला ऑफ डायसेकेराइड, डायसेकेराइड का फार्मूला होता है C twelve H twenty two O eleven. तो ये है फार्मूला डायसेकेराइड का। तो हमारा आंसर होगा C twelve H twenty two O eleven. यहीं पर अगर मोनोसेकेराइड हमसे पूछते तो हम उसका फार्मूला क्या देते हैं? हम फार्मूला देते हैं C six H twelve O six. ये है मोनोसेकेराइड का फार्मूला। अगर डायसेकेराइड पूछा है तो फार्मूला होगा C twelve H twenty two O eleven. Next question लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है, राइबोस के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? राइबोस, राइबोस शुगर की बात कर रहे हैं, ये एल्डिहाइड है, छह कार्बन परमाणु, ध्रुवण घूर्णकता होती है, पॉलीहाइड्रोक्सी यौगिक है, एल्डिहाइड शर्करा है, इसमें छह कार्बन परमाणु होते हैं, ध्रुवण घूर्णकता होती है। The following statement is false regarding ribose. तो राइबोस जो है वो कौन सी शुगर होती है? तो पेंटोज शुगर होती है। तो इसमें लिखा है कि इसमें सिक्स कार्बन होते हैं, तो ये सिक्स कार्बन वाला जो ऑप्शन है ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव रक्त में कौन सी शर्करा विद्यमान रहती है? तो हमारे ब्लड में, ह्यूमन ब्लड में कौन सा शुगर प्रेजेंट होता है? तो आपको पता है ग्लूकोज होता है और डी ग्लूकोज होता है, तो आंसर होगा डी ग्लूकोज। कौन सा सुक्रोज या कौन सा शुगर प्रेजेंट होता है? तो डी ग्लूकोज प्रेजेंट होता है, याद रखेंगे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त में ग्लूकोज की मात्रात्मक निर्धारण, तो इसके लिए हमको बेनेडिक्ट विलियन का यूज किया जाता है। ग्लूकोज का निर्धारण, ग्लूकोज की मात्रात्मक निर्धारण के लिए बेनेडिक्ट विलियन टेस्ट किया जाता है, बेनेडिक्ट सॉल्यूशन टेस्ट किया जाता है। सभी जीवित कोशिकाओं में जो अधिकतम प्रभावशाली ऊर्जा वाहक है वो कौन है? तो जीवित कोशिकाओं में प्रभावशाली ऊर्जा वाहक जो है वो कौन है? तो ये हमारा आंसर होगा एटीपी है, है ना। तो most effective energy carrier in all living cells, ATP जो है वो यूनिट है एनर्जी की। तो यहाँ एनर्जी का नाम आया, तो एनर्जी जो है वो किस फॉर्म में कैरी होती है, तो वो पूछा है, तो आएगा एटीपी के फॉर्म में कैरी होती है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सा पॉलीसेकेराइड नहीं है? पॉलीसेकेराइड नहीं, सॉरी, कौन सा ग्लिसराइड नहीं है, पॉलीसेकेराइड सॉरी ग्लिसराइड नहीं है। तो ग्लिसराइड मतलब लिपिड की फॉर्म की बात की है, तो ये जो है फैट ये ग्लिसराइड है, तेल ये ग्लिसराइड है, फास्फोलिपिड ये all are lipids and glycerides. But साबुन जो होता है, ये साबुन की अगर हम बात करें तो साबुन होता है बेटा एक सॉल्ट। क्या होता है? एक सॉल्ट होता है। कौन सा सॉल्ट होता है? सोडियम और पोटेशियम सॉल्ट। तो साबुन इज अ सॉल्ट, मतलब सोप इज अ सॉल्ट. अगर ये सॉल्ट है तो यही हमारा आंसर होगा, ये ग्लिसराइड नहीं है। बाकी जितने भी ये fat, oil, phospholipid are glyceride. Next question है, आरएनए में क्या नहीं पाया जाता? तो आरएनए में अभी बात की थी हमने, थाइमिन जो है वो डीएनए में पाया जाता है, तो डीएनए में पाया जाता है, इसका मीनिंग है कि थाइमिन आरएनए में नहीं पाया जाता। Not found in RNA, answer है थाइमिन। तो ये आज का हमारा जो सेशन था, ये छोटा सा सेशन था, इसका एक पार्ट और आएगा बायोमोलिक्यूल का, क्योंकि इंपॉर्टेंट पार्ट है और इसमें हमको फाइव मार्क्स में से फाइव पूरे आउट ऑफ फाइव मार्क्स लाना है। तो आज का सेशन कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Thank you.